नमस्कार दोस्तों, political netaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, एक बार अल्बर्ट आइंस्टीन को जब तीसरे विश्व युद्ध के बारे में पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि तीसरे विश्व युद्ध के बारे में तो नहीं पता, लेकिन चौथे विश्व युद्ध की नौबत नहीं आएगी, ऐसा होगा तीसरा विश्व युद्ध। कहीं ना कहीं आज भारत के जो प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय वैज्ञानिक सलाहकार हैं, उनके लाइन को अगर सुना जाए तो कहीं ना कहीं इसी तरीके से मिलता जुलता लग रहा है। देश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के बीच अब तीसरे लहर को लेकर तैयारी शुरू होने जा रही है। केंद्र सरकार के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार k vijay raghavan ने कहा है कि देश में कोरोना की तीसरी लहर भी आएगी और यह अपरिहार्य है, यह आना ही है। हाँ, यह नहीं पता कि यह कब आएगी, लेकिन दूसरी लहर अगर इतनी भीषण और लंबी है तो तीसरी का अनुमान नहीं लगाया जा सकता। k vijay raghavan ने कहा कि वायरस के अधिक मात्रा में सर्कुलेशन हो रहा है और तीसरी तीसरी लहर भी आएगी, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि यह कब आएगी और किस स्तर की होगी। हमें नई लहरों की तैयारी करते रहना चाहिए। वायरस के स्ट्रेन पहले के स्ट्रेन की तरह फैल रहे हैं, इसमें नई तरह के संक्रमण के गुण नहीं हैं, लेकिन वेरिएंट्स के खिलाफ जो नए नए वेरिएंट्स आ रहे हैं इसके लिए वैक्सीन भी उतनी प्रभावी है, यह भी जरूरी नहीं है। दुनिया में नए वेरिएंट्स आते रहेंगे। केंद्र सरकार ने कहा है कि कुछ राज्यों में कोरोना के केसों में कमी के संकेत जरूर मिले, लेकिन 12 राज्यों में अभी भी 1 लाख से अधिक एक्टिव केस हैं। और अगर स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव की बात माने तो 10 राज्यों में पॉजिटिविटी रेट 25% से ज़्यादा है और इनमें अभी और अधिक काम करने की ज़रूरत है। जहां तक तीसरी लहर की बात है तो अगर बीएमसी की बात माने तो तीसरी लहर में बच्चे भी कोरोना की बुरी तरह से चपेट में आ सकते हैं। इसके चलते बीएमसी और महाराष्ट्र सरकार मिलकर इस शहर में पीडियाट्रिक कोविड केयर वार्ड स्थापित कर, यानी बच्चों के लिए कोविड केयर वार्ड स्थापित करने जा रही है। तो यहाँ तक की स्थिति है। और अगर हम एज वाइज रेशियो देखते हैं कि एज के हिसाब से किसको किस प्रकार का कोविड का इफेक्ट हुआ है, तो अगर महाराष्ट्र की बात करें तो राज्य के लगभग दो तिहाई संक्रमणों की अगर रिपोर्ट करें तो 50 से कम एज के हैं, 31 से 40 के 22.9% और 41 से 50 साल वाले 18.15% और 21 से 30 17.51% के हैं। अब इसीलिए तीसरे लहर में बच्चों के इफेक्टेड होने के जो चांस की संभावना आई है, तो इसलिए कई जगह पे जंबो कोविड केयर सेंटर, जो कि पीडियाट्रिक यानी बच्चों के लिए कोविड केयर वार्ड के रूप में स्थापित किया जा रहा है, और शिशु गहन चिकित्सा इकाई यानी एनआईसीयू और बाल चिकित्सा गहन चिकित्सा इकाई यानी पीआईसीयू, यानी हर हिसाब से बच्चों के लिए बच्चों के लिए बेड की क्षमताओं के हिसाब से ही प्रयास किया जा रहा है। और यही उचित है कि अगर तीसरा लहर आना है तो पूर्वानुमान के हिसाब से तैयारी की जाए, ना कि पहली बार जब हम उस लहर से सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहे थे और हमारा हर काम अच्छे तरीके से हो रहा था, तो इतने खुशी में अनअवेयर हो गए कि दूसरी लहर का हमें इस तरीके से स्थिति भुगतना पड़ा कि जब पूरी दुनिया ठीक हो रही थी तो हम बीमार हो रहे थे, जब पूरी दुनिया से बीमारी खत्म हो रही थी तो हमारे यहाँ लोग मर रहे थे। तो अब इस बार हमें सावधान होने की ज़्यादा ज़रूरत है, ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेशन करवाने की ज़रूरत है। इस पर सरकार से लेके हमें भी ध्यान देने की ज़रूरत है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।